साथ यू अजाब आपको इस्तभाले हमारे चैनल शमार दूइनजी में आजम करेंगे एन आई वेस क्लास 10 डेटा एंट्री ऑपरेशन 239 यू का कुर्ष्टन पेपर सॉल्व करेंगे पूरा बहुत द्यान से देखेगा ज्यादा लंबा चोड़ा पेपर नहीं होता है इसका जवाब पांच पा है फ्लेट पैनल मॉनिटर चीग है इसके बादे वीडियो क्लिप्स क्या होती है मल्टी मीडिया एप्लिमेंट प्यू टेबल क्या होती है सेपरेट शीट और ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है प्रोग्राम का सेथ सौफ्ट वेयर क्या होती है जी यू आई प्लॉटर क्या होता है आउटपुट यो नहीं इसके बादे बंदर जेल बयान के लिए सही या गलत बता है सही के आगे सही लगाना है और गलत के आगे गलत तो लाइट पैन और ट्रेक बॉल आउटपुट डिवाइस की मिसाले हैं सही है साउंड कार्ड एक हार्डवेर उनसुर है सही है विंडोस नए हार्डवेर को इंस्टोर करने का तेज और आसान तरीका फराम करता है गलत टास्क बॉक्स की स्तेमाल करके स्लाइडों में टेक्स इंसट किया जा सकता सही है पास्वर्ड बिलकुल ही केस आसिन नहीं होता घलत है वड में कई दस्ताविस को एक साथ खोला जा सकता है सही है अब इसके बाद इसमें कि दिखान करनी है इसकी तारी कि कि सेलर्फ़रेंश क्या होता है ली कि विसका देख्वेकों करना हर एक वर्क शीट में मतादित कोलम और खतार हुट ले हैं वर्क शीट और एक सेल्स का मुन्फर्द reference होता है मिसाल के त्वर पर ए एट इस sales का reference है जिसका column n number A है column number eight है इस ही बोलते है इसके बाद है speaker speaker क्या होते है इसका जवाब दिन्हेंने लिख रख रखा है speaker जिसकी शकल 1.16 में आउटपुट आलाग की एक और खिसम है जिसकी मिदद से आप आवास सुन सकते हैं मसलान मौसियतों और अफराद की मावेन होने वाली गुफ़ी टास्क बार टास्क बार क्या है इसका भी जवाब है जब आप कंप्यूटर सिस्टम चुरू परते हैं तो स्क्रीन पर सबसे नीचे की तरफ स्टार्ट और टास्क बार जाहिर हो जाती है और जब तक विंडो चलती है टास्क बार नदर आती रहे है जब कोई प्रोग्राम चलाया जाता है यह होता है टास्क बार तो कोई विंडो खोलता है तो प्रोग्राम को जाहिर करने वाला आइकन टास्क बार के ओपर जाहिर होता है, यहां आपर, ठीक है, यह सारी बात में इसके बाद है, मशीनी जबान, मशीनी जबान क्या होती है, मशीनी जबान किसे बीखना है, तो मशीन लेंग्विज क्या होती है, यह दिखाओ, यह कैसी लेंग्विज है, जो जीरो और एक की शकल म होती है जिने बैंबरी नंबर कहा जाता है जो कंप्यूटर बरायरास समझ सकते हैं मशीन पर मुनासिल लेंगुजे से सीखना एक मुश्किल हमर है और इसी जबान में प्रोग्राम लिखना पर इंतिहाई दिश्वार है इसके बाद है मंदा जेल पर मुक्तसर नोट लिए स्क्रोल बार 137 स्क्रोल बार के बारे में लिखना है कुछ माउंस डिवाइस या दीगर माइक्रो सॉफ्क पॉइंट से ऐसे भी हैं इनमें स्क्रोलिंग और रॉमिंग की सहूलत मौजूद हैं आप इस किसिम के डिवाइस का इस्तेमाल करके वक्षीट और चार्ट तुबुक में मौजूद ऐसी चीट है ज़िस चार्ट पर मुश्तमीर है चार्ट चीज़ कर साबित होती है जब आप किसी चार्ट वो तैयार करते हैं ठीग है इसके बाद है कम्पीटर ओप्रेशन्स इसका जवाब यह रहा है आजकल ओप्रेटिंग सिस्टम ग्राफिकल यूनिट जी यू आई का इस्तेमाल होता है इस खिस्टम के उपरेटिंग सिस्टम में आप सभी कमांड जबानी याद करने की जरुवत नहीं कमांड साइकन की शकल में मौनिटर पर दिखाए जासे है आजकल सबसे आदा इस्तेमाल होने वाले उपरेटिंग विंडोज है इसके बाद है अगला के टेक्स टाइप करना टेक्स टाइप करना क्या है इसका भी जवाब लिखा हुआ है मतन के साथ मतन को टाइप करना है यानि टेक्स को टाइप करना मतन को दाखिल करना है आप टेक्स एरिया में टाइप करना शुरू कर सकते हैं करते हैं जिसे ही आप मतन को टाइप करते हैं तो वो उस जगा नजर आता है जहां टिम्टिमाता हुआ करजर वाकिव और 20 से दाई जानिब किसकता रहता है टाइप राइटर के बरखिलाब आपको हर लाइन के अखिदाम पर एंटर बटन दबाने की जरुवत नहीं परती इसके बादे वर्कशीट में किलिप आट इंसर्ट करना इसका जवाब यह रहा किलिप आट इंसर्ट को शामिल करना इंसर्ट करना किलिप आट को शामिल करने किजिए इंसर्ट टेप पर किलिप कीजिए इलस्टेटर गुरुप से कंट्रोल आट पर किलिप किलिप किलिए कलेक्शन को मुंतख़विए गो बटन दबाएए कलेक्शन में किलिप पर किलिप कीजिए ठीक है जी इस तरह जो ये दाखिल हो जाया है अगला सवाल है मंदर्जा जेल के दर्मान फर्क वाज़ेगी जे पेज ब्रेक इंसट और डिलीट करना इसका भी जवाब मैंने निकाल के रखा आपके लिए जे रहा है पेज ब्रेक जब आप विंडो का मिनिट में टाइप करते हैं सफ़े के आखिर में पोच्टे हैं तो पेज ब्रेक खुद बाखुद दाखिल हो जाए पेपर साइज बात का ताइएंट करता है कि आटो मैटिक पेज ब्रेक कहा दाखिल होगा थीए यह सारी बात आप इसमें लिख देंगे इसके बाद है फुटर फुटर हेडर वो मतन है जो हर सफ़े की वालाई हाशे में शामिल किया है मतलब दस्ताविस का उन्वान ये सफ़े का नंबर और फुटर मतलब उपर की तरफ तो और फुटर जो होता है वो नीचे की तरफ आता है यानि नीचे के हिस्से में आफिर हो दस ये सवालों के जवाबाद दीजिए पेशकश यानि पर्जेंटेशन के नॉर्मल व्यू की मुक्तसरन वज़ाहत कीजिए इसका जवाब की मैंने यहां पे लिख रख़ा है पेशकश यानि पर्जेंटेशन जब आप पावर पाइंट प्रोग्राम चुरू करें तो आपको खाली पेशकश नजर आईए नोट पावर पाइंट दोजासाद में आफिस में की जगा दूसरे प्रोग्राम का मतालिक होगा रिबिन टेप पर まだ ने करें और टैप कर सकते हैं और भी है इसमें दे रखा है उतकि यह सारी चीजह कर सकते हैं इससारी चीजह करता है यह अग्रा सवाथ हसाए यह विन्डो मैं आई सेट रिजूर कि आतर्व यह पीकर नहें कि स्टैप्वादली किसी कभिन करना वैसे तो बहुत असान है कंट्रोल सी और कंट्रोल भी से इन फिर भी आपको मैं दिखायता हूं जो भी कैसे होती है कि दिखिए कि देखिए कि फॉर्मुलेयों कॉपी करना महुत असान है सलेक्ट करेंगे कॉपी करेंगे और जा ले आना वाले आज़े तर्टोल भी दबा देंगे पेस्ट जाए विंडो टेबल का इस्तेमाल करके डाटा सोर्स बनाने के एक दमाद की वज़ाद करें कि अधी कि अधी काद कराध एक्सेल्ड बोग्राम करता ले नहां एक्सल प्रग्राम कर देंगे और आप डेटर प्रप्रढ्राय ऺ्ल्मक्राइज ** जब आप तमाम रिकोर्ड दाखिल कर लें तो वर्कशीट में अपने वर्कशीट में फिल्ड का नाम और डेटा रिकोर्ड दाखिल के उन्हें मुंतख़त कीजिए और अगला विंडो में एक प्रोग्राम शुरू करने के अग्दामाद दीए विंडो में एक प्रोग्राम शुरू करने के अग्दामाद दीए विंडो प्रोसेसिंग यह हैं इससे आप पहले से बने हुए बिल्ड इन को तश्कीर कर सकते हैं आप टेबल कंटेंड की तश्कीर की सलाहियत से कर सकते हैं आप एक ही वक्त में कई दस्तावीज पर काम कर सकते हैं अब इसके बाद है पेंच सेट अब डायलोग बॉक्स का इस्तेमाल कर गया पेज मार्जन को किस तरह बद लेंगे वजाहत करें इसका भी जवाब मारे पास अब इन दो है यानि हाशिय को पेज मार्जन की बात हो रही हैं आप पेज लियाउड में जाएंगे पेज सेट अप पर किलिक करेंगे मार्जन पर इंतिखाब करके दाएं बाय जानिब जितना चोड़ना उतना चोड़ देंगे और इस तरह आपका जो है अपना जैसे भी करना चाहते हैं जैसा हो जाया अब यहां पर सवाल है कि एक शॉटकट कीज बदाने किसी डोकूमेंट को प्रिंट प्रिव्यू देखना मदा प्रिंट करने से पहले कैसे लाएं कांट्रोल तू किसी फाइल को खोलना कांट्रोल हो text को एक line को paste करने के लिए control भी text को justify करने के लिए control J ठीक है इसके बाद अगला सवाल है text को right लाने के लिए control आ file size को बढ़ा कर 14 phone करने के लिए text side करते हैं file पे जाकर 14 कर देते bleeding लफ्स को bold और caps करने के लिए bold करने के लिए control भी करने के लिए shift F3 मतलब capital में line spelling को एक से दो बढ़ाने के लिए control to line space बढ़ाने के लिए इसके बाद यह है कि नीचे दूबे हुए जंगली जानवरों के बाद ही आता तो line chart बनाने के अक्तामाद बताएं 205 पर यह भी दिखायता है कि जा रही है line chart के बारे में लिखना है कि लिए लाइन चार्ट बरक्शीट के अंदर फिर फ्क्रावों पेश्कों लाइन, डेटा को लाइन चार्ट की मधथसे प्लोट, लाइन चार्ट का इस्तमाल वक्त के मकभिस्तेक्यर्ट डेटा एक मश्तरक के लिए तूंपय सब्सक्राइब करना यह फॉर्मूला यह ऊपका पॉस्च्चिन 그em और हुगी है यृ ऐसी तब आगा अस्तान सा ही लिजिक करतेई शेयर करतेई कुत स्ब्सक्राइब करदेई शुखरिया